हेलो, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे एनसीईआरटी के इंटरैक्टिव सेशन में। मैं हूं आपके साथ शिवानी झा और आप सभी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं PMeVIDYA class 9 पर। आप सभी को बताएं कि जिस तरीके से हम रोज़ आपके साथ आते हैं, जुड़ते हैं और बच्चों की समस्याओं को दूर करते हैं जो भी सब्जेक्ट से रिलेटेड होती है, तो उसी को लेकर के आज हम क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए सोशल साइंस का एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक लेकर के आए हैं। टॉपिक है आज का Causes of Bolshevik Revolution. अब जब तक मैं आगे की चीज़ें बताऊं तब तक आप ये सोचिए बोल्शेविक रिवॉल्यूशन आखिर होता क्या है, क्या आपने इसका नाम पहले सुना हुआ है, और अगर सुना हुआ है तो आप हमें वो कॉल करके भी बता सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर तो पहले मैं आपको ये बता दूं कि जिस तरीके से हर सेशन में हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद होते हैं, आज भी स्टूडियो से हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं जो आपको इस टॉपिक के बारे में सीधा बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको छोटी सी जानकारी देना चाहूँगी कि अगर आपको इस सेशन से जुड़ा हुआ कोई भी लगता है सवाल आपके मन में आ रहा हो या डाउट क्वेरी हो तो आप सीधा हम तक पहुंच सकते हैं। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं और कॉल नंबर, जो फ़ोन नंबर हमारा है वो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे double eight double zero double four zero double five nine, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है जिससे आप हमें क्वेरी और डाउट पूछ सकते हैं कॉल करके। इसके बाद बच्चों आप हमें ईमेल आईडी पर भी अपने डाउट या क्वेरी बता सकते हैं। ईमेल आईडी है D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot in. तो ये सभी मैंने आपको माध्यम बता दिए जिससे जल्दी से जल्दी आप हमसे जुड़ सकते हैं और आपके मन में अगर किसी भी तरीके का डाउट या फिर सवाल आता है तो आप सभी जल्दी से हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज के साथ जो है आज के एक्सपर्ट का हम यहाँ पर वेलकम कर लेते हैं जो हमारे साथ इस सेशन में जुड़ी हुई हैं। आज हमारे साथ एक्सपर्ट हैं डॉक्टर कुमारी रोहिणी। तो बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका आज के सेशन में। बच्चों आपको बताना चाहेंगे कि रोहिणी मैम असिस्टेंट प्रोफेसर हैं D E S S N I E N C E R T से। इसके साथ ही मेरा सबसे पहले सवाल जो आपको भी ज़रूर मन में आ रहा होगा और मेरे भी मन में आ रहा है, तो चलिए मैम से ही पूछते हैं कि मैम जो टॉपिक का नाम है जो हमने अभी बताया बच्चों को कि Causes of Bolshevik Revolution, तो आखिर बॉल्शेविक रिवॉल्यूशन क्या है, तो इसके बारे में आप हमें बताएंगे थोड़ा सा?
है ज़रूर। बोल्शेविक रिवॉल्यूशन एक्चुअली 1917 में हुआ और 1917 में कुछ कारणों से रशिया में दो क्रांतियां होती हैं, एक फरवरी में और एक अक्टूबर में। तो फरवरी मार्च की जो क्रांति थी उसके द्वारा जारशाही का अंत हुआ, हम्म, और अक्टूबर नवंबर की 1917 की क्रांति के द्वारा बोल्शेविक शासन की रूसी रसिया में स्थापना हुई। बोल्शेविक का अर्थ होता है रशियन लैंग्वेज में समाजवाद, साम्यवाद। जिस तरह से हिंदी में सोशलिज्म समाजवाद हो जाता है, उसी तरह से रशियन लैंग्वेज में इसे बोल्शेविक कहते हैं।
जी मैम, तो अब जैसा कि टॉपिक का नाम भी था कि इसके कॉजेज़ के ऊपर हम बात करने वाले हैं, तो चलिए मैम अब आपसे यही जानेंगे कि इसके कॉजेज़ क्या थे इस रेवोल्यूशन के।
ये मैं पीपीटी पे आपको हाँ दिखाना चाहूँगी कि Causes of Bolshevik Revolution मैं पढ़ने के साथ साथ एक्सप्लेन करते जाती हूँ। ऑटोक्रेटिक मोनार्की अर्थात निरंकुश राजशाही। बीसवीं सदी के शुरुआत में यूरोप में जबकि बड़े देशों जैसे कि ब्रिटेन, फ्रांस सब में एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की स्टैब्लिश हो चुकी थी। रशिया अभी तक वो पुराने ढर्रे की ही राजतंत्र फॉलो कर रहा था, जिसमें कि राजा को दैवीय अवतार माना जाता था, उसके शब्दों को ही कानून समझा जाता था और उसकी मुखालफत यानी करने वालों को, यानी विद्रोह करने वाले को कहा जाता था कि आपने ईश्वर के विरुद्ध विद्रोह किया है। ये इसे सिद्धांत को दैवीय राजतंत्र का सिद्धांत कहते हैं। तो उस समय तक सारे बड़े देशों को में यूरोप के कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ चुकी थी, लेकिन रसिया इसे फॉलो कर रहा था और रसिया का रोमानोव वंश जो था वो काफ़ी सालों से यहाँ शासन कर रहा था। और इस समय रोमानोव राजा जार निकोलस सेकंड शासन कर रहा था, जिसकी पत्नी जो थी अलेक्जेंड्रा वो जर्मन मूल की थी। तो एक तो जार स्वयं निकोलस सेकंड काफ़ी अयोग्य व्यक्ति था और उसे शासन कर का उतना कोई ज्ञान नहीं था कि उसे किस प्रकार से शासन करना है। वो आज भी बगैर जनता की सहमति के या फिर कुलीन वर्ग की सहमति के ही शासन कर रहा कर रहा था अपने मनमर्जी के मुताबिक। और इससे भी बुरा प्रभाव, बुरी बात ये थी कि वो अपनी पत्नी के बहुत प्रभाव में था, जो कि जर्मन मूल की थी, और रूस की जनता उसे चूँकि विदेशी समझती थी, उसे अपना नहीं मानती थी उस रानी को। तो इसका परिणाम ये निकला कि जनता के मन में विद्रोह की भावना एक रानी के प्रति, विदेशी रानी के प्रति पनप रही थी। और इसी समय रानी पर रासपुटिन नाम के एक एक कपटी साधु का बहुत प्रभाव पड़ा और शासन पर रासपुटिन का इतना प्रभाव हो गया, इतना प्रभाव हो गया कि उसके वो जो कानून चाहता था उसे रद्द करवा लेता था और जो कानून चाहता था बनवा लेता था। इनफैक्ट जो क्लोज रिलेटिव्स थे जार के निकोलस सेकंड के, उनकी भी हिम्मत नहीं थी कि उस साधु की मुखालफत कर सके। तो इस टाइप के शासन में से जो रूसी जनता को, इनफैक्ट रूस के नोबेल क्लास को भी एक अलगाव का भाव महसूस हो रहा था। सेकंड पॉइंट है एक्सप्लॉयटेशन ऑफ कॉमन पीपल। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अभी भी एक पुराने ढर्रे का शासन यहाँ पे फॉलो हो रहा था, जिसमें कि किसानों से, मध्यम वर्ग से, किसानों से बहुत ज़्यादा हेवी टैक्सेस वसूल किए जाते थे। रूस के इकॉनमी का आधार एग्रीकल्चर था, किंतु इस एग्रीकल्चर इकॉनमी में किसानों के पास 80% किसानों के पास अपनी भूमि नहीं थी। भूमि किसके पास थी? भूमि या तो राजा के पास थी, नोबेल के पास या चर्च के पास। तो हम एक सोसाइटी की हायरार्की देख सकते हैं, एक सोसाइटी की हायरार्की देख सकते हैं कि सबसे पहले राजा और शासक वर्ग, फिर उसके बाद चर्च और तीसरे नंबर कॉमन पीपल तो और मध्यम वर्ग। हालांकि मध्यम वर्ग का अभी उतने अच्छे से उदय नहीं हो पाया था रूस में, लेकिन फिर भी एक मध्यम वर्ग था। तो इस तरह की हायरार्की में और टैक्स पे करने वाले का की जिम्मेदारी जो थी वो साधारण वर्ग की थी, मतलब अर्थात अधिकार कुछ भी नहीं, ना भूमि पे अधिकार ना शासन पे अधिकार, किंतु जिम्मेदारी टैक्स पे करने की सबसे ज़्यादा कॉमन पीपल पे थी। और सबसे बुरी बात थी कि अकाल के समय या फसल खराब होने के समय भी टैक्स माफ़ी की कोई हाँ, उम्मीद कृषक नहीं कर सकते थे। और चर्च भी उनके प्रॉब्लम्स को नहीं सुनता था और चढ़ावे के रूप में उनसे उनका एक्सप्लॉयटेशन किया करता था। तो कुलीन वर्ग, शासक वर्ग और चर्च, तीनों से लोगों की नाराज़गी थी, जो एट लास्ट फरवरी 1917 में क्रांति बन करके उपजी, क्रांति बन के उभरी। फिर तीसरा आता है इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन। हालांकि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बहुत बाद रसिया में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन हुआ है, ब्रिटेन और फ्रांस के। तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के ही आसपास वहाँ पे नाइन्टी के ही आसपास उस वहाँ पे आप 1890 वगैरह में इंडस्ट्रीज़ को बनते हुए आप देखेंगे। और इनमें विदेशियों का भी इन्वेस्टमेंट था, देसी लोगों का भी इन्वेस्टमेंट था, रशियंस का भी इन्वेस्टमेंट था। लेकिन इन इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में जो भी इंडस्ट्रियों की इंडस्ट्रीज़ की स्थापना हुई, उसमें जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के डिमेरिट्स हैं वो आ गए थे, जैसे काम के ज़्यादा घंटे, कम वेतन या फैमिली को आप रख नहीं सकते अपने साथ, या फिर यदि आपको रहना है तो बहुत ही अनहेल्दी इन्वायरमेंट्स में आपको रहना है। पुरुष वर्कर्स की तुलना में महिला वर्कर्स को हाफ पेमेंट तक कम दिया जाता था। प्लस बच्चों को इंडल्ज कर लेना फैक्ट्री में और बहुत ही अस्वस्थकर, अनहेल्दी और इन इनसिक्योर प्लेसेस में मज़दूरों को भेजा जाता था काम करने के लिए, जिसमें कि यदि उनका कोई अंग भंग हो जाता था या उनके साथ कोई एक्सीडेंट हो जाए, हो जाता था तो उनको मतलब कोई कवरेज, कोई मुआवजा नहीं मिलता था। तो कहीं ना कहीं इंडस्ट्रीज़, जो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन है, उन्होंने गरीबों का, मज़दूरों के एक्सप्लॉयटेशन का एक मार्ग खोला। तो दूसरा ये भी मार्ग खोला कि ये लोग घेटोज़ में, घेटोज़ कहा जाता है, जो मज़दूर वर्ग छोटे-छोटे कमरों में अपनी फैमिली के साथ रहते थे, या मज़दूरों की डॉर्मेट्री में ये लोग आपस में इकट्ठा होते थे। उसी समय ये लोग अपनी सिचुएशन की जिक्र करते थे। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर ये हुई कि इसी समय रसिया में, रशिया क्या पूरे ही वर्ल्ड में मार्क्सवादी विचारधारा बहुत तेज़ी से पॉपुलर हो रही थी। मार्क्सवाद हाँ, का साहब का कहना था कि दुनिया के सारे मजदूरों एक हो जाओ, तुम्हारे लिए खोने के लिए कुछ नहीं है, किंतु जीतने के लिए पूरा संसार पड़ा है। तो प्रॉब्लम हाँ, को यहाँ पे पहचाना गया कि पूंजीपतियों के शोषण की वजह से और मजदूरों का कोई अधिकार कल कारखानों पे ना होने के कारण हाँ, मजदूरों की ये दुर्दशा है। तो कोई ऐसा शासन आना चाहिए जो कि उन्हें ये सारी सिक्योरिटी प्रदान करे। और इस चीज़ को मार्क्सवादियों ने कहा कि आप बस यदि मार्क्सवाद आता है तो आपका अधिकार होगा कल कारखानों पे और आपको पूंजीपतियों के सामने हाथ जोड़ के नहीं खड़ा रहना पड़ेगा। क्योंकि आप, मैं तो यहाँ पे थोड़ा मार्क्सवाद के बारे में एक दो मिनट में समझा देना चाहता हूँ कि जैसे कार्ल मार्क्स ने पांच फेजेस ऑफ सोसाइटी डिवाइड किया था। सबसे पहले आदिम समाज, फिर उसके बाद दास समाज, फिर उसके बाद कृषक समाज, फिर पूंजीपति समाज और पांचवा क्लासलेस सोसाइटी। तो ये चरण बताए थे उन्होंने सोसाइटी के और कहा था कि जब पूंजीपति अर्थात इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियलिस्ट जब अपने शोषण के चरम को पहुंचा देंगे तब सारे मजदूर एक होकर इनके विरुद्ध विद्रोह करेंगे और एक ऐसी शासन की स्थापना होगी जिसमें कि क्लास बिल्कुल क्लास रहित होगा। हर कोई अपनी ज़रूरतों के हिसाब से क, पाएगा और क्षमता के हिसाब से काम करेगा। तो इस चीज़ को जब फैलाया गया तो मज़दूरों को सुनने में काफ़ी अच्छा लगा और लगा कि उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है। फिर उसका फोर्थ आ जाता है इम्पोर्टेंस ऑफ फिलोसफर्स। इसी समय जैसा मैंने बताया कि मार्क्स के हाँ अलावा मार्क्सिज्म तो फैल ही रहा था, किंतु इसी समय रसिया में भी बहुत सारे फिलोसफर्स पैदा हुए, जैसे कि दोस्तोवस्की, लियो टॉल्स्टॉय। यहाँ पर मैं बच्चों को एक छोटा सा टास्क देना चाहूँगी कि लियो टॉल्स्टॉय की बहुत ही युद्ध पर बहुत ही फेमस बुक है, आप उसका नाम सर्च करके आइए। डोस्टोवस्की की मदर तो वैसे भी फेमस है और लगभग वो कहा जाता है उस उपन्यास के बारे में कि हर लैंग्वेज में ही वो विश्व के ट्रांसलेट हुई है।
जी। हम्म। हम्म।
तो इन सबने जनता के बीच इस बात को रखा कि राजा भी आपकी तरह ही एक सामान्य प्राणी है, उनको राजा चुना गया है क्योंकि वो हमसे थोड़े से बेहतर थे, थोड़े से ताकतवर थे ज़्यादा, लेकिन यदि वो अपना कर्तव्य भूल करके आपके शोषण पे आ जाते हैं तो आपका ये अधिकार बनता है कि आप उनकी जगह हटा करके कोई शोषण रहित शासन की स्थापना कर सके। तो इन फिलोसफर्स के, के कहने पर, इन फिलोसफर्स के इस बात को प्रोपगेट करने से मध्यम वर्ग की काफ़ी आँखें खुली और उनमें शक्ति आई कि वो जार के क्रूर शासन का विरोध कर सके। अब नेक्स्ट है defeat of Russia in Russia Japan war of 1904 and 5। Actually 1870-80 के आसपास से ही रशिया जो है वो उसका काफ़ी एक्सपेंशन था इस हो रहा था एशिया में, क्योंकि अफ्रीका में तो ब्रिटेन एंड फ्रांस बहुत मजबूत स्थिति में थे, तो वो एशिया के साइड अपना प्रसार कर रहा था। लेकिन इसी समय जबकि जनता तब भी सिर्फ राष्ट्रीय गौरव के कारण जार को सपोर्ट कर रही थी। आप देखिएगा अजरबैजान, रोमानिया, जो जॉर्जिया, इन सब में रूस का शासन है। जनता तब तक वो इस बात को इसलिए बर्दाश्त कर रही थी क्योंकि उनके लिए ये राष्ट्रीय गौरव की बात थी कि हम रूस के साम्राज्य का विस्तार हो रहा है। किंतु किंतु यहाँ पर प्रॉब्लम जो तब हुई जब 1904-5 में एक सा एक एशिया के एक छोटे से देश ने, जिसको कि western world and countries Asian dwarf कह करके संबोधित किया करते थे और एक तरह से कहिए कि उनको इंसल्ट ही किया करते थे जापान को, उस वो मॉडर्नाइजेशन के बाद, मेजी रिस्टोरेशन के बाद जो वहाँ मॉडर्नाइजेशन हुआ, उसके बाद।
साम्राज्यवाद के ही प्रश्न पर रूस से भिड़ता है, रूस से युद्ध करता है और उस युद्ध में जापान जैसा छोटा देश रूस को बुरी तरह से पराजित करता है। तो जब संधि हुई और रूस को काफ़ी सारे एरिया गंवाने पड़े तो जनता को लगने लगा कि कि भाई रूस का शासन इतना कमज़ोर, इतना भ्रष्ट हो चुका है कि हम एक छोटे से देश से हार गए और जो अभी अभी तुरंत मॉडर्नाइजेशन करके हाँ सामने आया है। तो उन तो रशियन जनता ने उसी समय 1904-5 में विद्रोह किया। वो भी काफ़ी फेमस विद्रोह है 1904-5 का। एक तरह से कह दीजिए कि पूर्व पीठिका है उन्नीस सौ सत्रह के रूसी क्रांति के, बोल्शेविक रिवॉल्यूशन की। तो 1904-5 में जब रिवॉल्यूशन हुआ तो जार को मजबूर हुआ कि जार मजबूर हुआ कि वो कि वो अक्टूबर मैनिफेस्टो जारी करे। अक्टूबर मैनिफेस्टो में पहली बार रशिया में एक संसद की स्थापना होती है जिसका नाम था रशियन लैंग्वेज में ड्यूमा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस ड्यूमा को मतलब उसने तो बहुत इल विल से इसको हाँ, अच्छे मन से इंट्रोड्यूस किया नहीं था जार ने, कभी भी ठीक से चलने नहीं दिया। पहली ड्यूमा को सिर्फ पचहत्तर दिन और दूसरी ड्यूमा सिर्फ तीन महीने चल पाई। तो इस इसी तरह से बार बार संसद को भंग कर दिया जाता था। फिर तो तब इस तरह से 1905 से 12 साल इस तरह से होते हुए कट गए और इस बीच जनता के हाँ शोषण भी धीरे धीरे बढ़ती गई। 1914 में जेका समय हम जानते का साल प्रथम विश्व युद्ध शुरू होने का साल है, जिसमें एक ओर जर्मनी, ऑस्ट्रिया और टर्की थे और दूसरी ओर ब्रिटेन, फ्रांस थे, joined by Russia and Italy. तो इन लोगों ने युद्ध किया आपस में साम्राज्यवाद के प्रश्न पर। अगेन राष्ट्रीय गौरव के नाम पर सपोर्ट कर रहे थे रशियंस अपनी सरकार को, क्योंकि वो नहीं चाहते थे कि इस टाइम हम लोग ऐसा कुछ करें या कोई भी विद्रोह करें कि हमारी आर्मी कमज़ोर हो। लेकिन एशियन और लेकिन अनफॉर्चुनेटली वेस्टर्न फ्रंट और ईस्टर्न फ्रंट दोनों पर ही रशिया की टोट बहुत बुरे तरीके से हार हुई और 1914 से 16 के बीच रूस जर्मनी से हारा, ऑस्ट्रिया से हारा। तो इससे तो जनता को साफ साफ समझ में आ गया कि रूस के शासन की तैयारी युद्ध तक की नहीं थी। इनफैक्ट जो सोल्जर्स वापस हाँ आ रहे थे उन्होंने बताया कि उनके पास राइफल जैसी एसेंशियल चीज़ें भी नहीं हैं चलाने के लिए। तो और इस युद्ध के कारण 30 लाख रशियंस अपने ही देश में उन्हें पीछे हटना पड़ा, माइक अपने घर छोड़ के माइग्रेट होना पड़ा। तो असंतोष तो पहले से ही था, 30 लाख लोगों का माइग्रेशन हुआ। और 22 फरवरी को पेट्रोग्राड से प्रॉब्लम की शुरुआत होती है कि मैं यहाँ, मैंने यहाँ पे फ़ोटो लगाया है कि लोग क्यों लगा करके हम्म क्यों लगा करके खड़े, ये रासपुटिन है और क्यों लगा के खड़े हैं लाइन में खाने के लिए, एसेंशियल चीज़ों के लिए, खाने के लिए, दूध के लिए। और जब इस चीज़, इन चीज़ों की शॉर्टेज होते गई, क्योंकि सारा जो खाना था वो इन, इनिशियली भेजा जा रहा था वॉर फ्रंट पर, और वॉर फ्रंट पे भेजने के कारण आम जनता के लिए जब कमी हो गई खाने की, तो जनता इस पे उतर गई, सड़कों पे उतर गई। पहले पहल तो उन्होंने शुरुआत के तीन दिन हाँ एक माइल्ड सा एक सा विद्रोह होता रहा, लेकिन ड्यूमा भंग करने के साथ ही ये विद्रोह चरम पे पहुंच गया और रूस की जनता ने ड्यूमा भंग करने के आदेश को माना नहीं। और सबसे बड़ी बात कि रशियन आर्मी ने, घुड़सवार आर्मी ने जब उनको आदेश मिला शासन के द्वारा कि प्रोटेस्टर्स पे गोली चलाया जाए, तो उन्होंने उसको मानने से इनकार कर दिया। इसी वाक्य को, इसी दिन को रशियन रिवॉल्यूशन की शुरुआत मानी जाती है।
तो इसके बाद मैम एक छोटा सा सवाल मैं आपसे यहाँ पर लेना चाहूँगी कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्ची क्या है? मोनार्की की बात करें हम तो ये क्या होता है ये?
कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की का मतलब होता है कि राजा रहेगा, राजपद को ख़त्म नहीं किया जा रहा है, किंतु उस पे संसद का नियंत्रण रहेगा। जैसे आज भी ब्रिटेन में फॉलो किया जाता है कि वहाँ पे राजा हैं, वो नॉमिनेट भी करते हैं अपने हेयर्स, लेकिन वो वो बस सिंबॉलिक हाँ हेड है, असली जो ताकत है वो संसद के हाथ में है,
तो मेन जो पावर होती है वो संसद के हाथ में होती है इस इस टाइप की मोनार्की में।
संसद के हाथ में होती है।
ओके, तो यहाँ पर मैम कुछ और ऐसी इंपॉर्टेंट इसमें डिटेल या कुछ ऐसा लग रहा है आपको जो हम बच्चों को बताएं और उनके एग्ज़ाम में भी काफ़ी ये मतलब आते हों क्वेश्चंस, तो वो बता दीजिए आप एक दो।
हाँ, मैं कुछ हाँ, कुछ फ़ोटोज़ भी दिखाना चाहूँगी।
हाँ जी।
और जैसा मैंने बच्चों को पूछा कि उस समय रशियन आर्मी को हम्म, के किस नाम से बुलाया जाता था, ये एनसीईआरटी की बुक में लिखा है, आप मुझे ढूंढ के ये अवश्य बताइएगा कमेंट सेक्शन में।
तो यहाँ पर मैम ने आपको बहुत अच्छा जो है होमवर्क भी दिया है और आई होप कि आप लोग करेंगे भी बच्चों।
हाँ,
तो आज के सेशन में हम इसको यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे और आज के सेशन में हमने बोल्शेविक रिवॉल्यूशन के बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से जाना और मैम ने भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाया भी हर एक इसका जो पार्ट था। तो यहाँ पर आज सबसे पहले अब हम मैम का यहाँ पर धन्यवाद करना चाहेंगे बच्चों, जो मैम हमारे साथ यहाँ पर जुड़ी और आप सभी को इतने प्यारे तरीके से समझाया। तो मैम बहुत बहुत धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए।
thank you.
इसके साथ ही आप सभी का भी, बच्चों का और जो भी व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हुए थे, आप सभी का भी बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। और इसके बाद ही हमारे और भी प्रोग्राम्स हैं जो आप लोगों तक पहुंचाएंगे हम, जो आपको स्क्रीन पर भी अभी दिख रहा होगा। तो इसके बाद आपको ढाई से तीन बजे का प्रोग्राम दिखेगा क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए, जो मैथमेटिक्स का रहेगा, टॉपिक स्टेटिस्टिक्स रहने वाला है पार्ट वन। इसके बाद आप तीन से साढ़े तीन देखेंगे हमारा प्रोग्राम जो साइंस का रहेगा और क्लास टेंथ के बच्चों के लिए। उसके बाद ती-, अ, साढ़े तीन से चार का जैसा कि मैंने आपको बता दिया, फिर आपको ढाई से चार बजे का भी प्रोग्राम दिखेगा। और इसके बाद हम लाएंगे चार से पाँच बजे का, जो हम ऑनलाइन ट्रेनिंग पर हर रोज़ बात करते हैं। इसके बाद आप सहयोग का प्रोग्राम देखेंगे पाँच से साढ़े पाँच जो सहयोग का प्रोग्राम होता है, हम आपके मेंटल वेलबींग के ऊपर बात करते हैं। फिर लास्ट में साढ़े पाँच से सवा छः तक आप एक और प्रोग्राम हमारा देखेंगे। तो ये सारे हैं सत्र और सेशन जो मैंने आपको बता दिए। इसके जस्ट बाद आप हमसे कुछ ही समय में जुड़ सकते हैं और हमारे सभी प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। तो आप सभी हमारे PMeVIDYA चैनल्स पर बने रहें, जुड़े रहें, ताकि आप हमारे ये सारे कंटेंट और जो भी हम प्रोग्राम आपके लिए लाते हैं उसके साथ आप बने रहें। इसके साथ ही बच्चों, आप हमारे NCERT official channels पर भी बने रहें और साथ ही वहां पर जाकर के आप लाइव चैट बॉक्स में भी हमें कमेंट कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही हमारा फ़ोन नंबर और मेल आईडी बताई थी, तो आप उसके थ्रू भी हमसे जुड़ सकते हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए। धन्यवाद।